Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए बेडशीट का रिव्यू लेकर आई हूँ जो कि कॉटन में होने वाला है। और मुझे ये single bedsheet है जो कि बहुत ही प्यारा मुझे रिसीव हुआ है और ये प्रोडक्ट सारे मीशो से हैं। दोस्तों, आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम अप, अपना रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट बेडशीट मैं दिखाती हूँ, फिर सेकंड दिखाऊंगी। ये देखिए दोस्तों, ये फर्स्ट बेडशीट का पिलो कवर है और ये प्योर कॉटन में है और इसका जो कपड़ा है बहुत ही प्यारा है दोस्तों। और ये देखिए इस, इसका फ्लावर कितना प्यारा लग रहा है और पिलोज़ की साइज़ भी बहुत अच्छी मिली है मुझे। ये देखिए दोनों तरफ अलग अलग डिज़ाइन दिया गया है और इसकी सिलाई भी दोस्तों बहुत अच्छी है, मतलब स्ट्रॉन्ग है, टूटने वाली नहीं है, निकलने वाली नहीं है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। अब मैं बेडशीट दिखाती हूँ दोस्तों। ये सारे जो मैं बेडशीट का रिव्यू दे रही हूँ ये सब single bedsheet है। ये देखिए दोस्तों, ये वाइट और ब्लू कलर का है और मिडल में ये आएगा आपकी, जब आप बेडशीट को बिछाएंगे तो ये मिडल इसका आएगा। ऐसे किनारों पे ऐसे डिज़ाइन दिया गया है, पूरा फ्लावर है। ये देखिए ऐसे राउंड में बना के ये दिया हुआ है और किनारों के साइड पे ऐसे डॉटेड बनाई गई है। ये देखिए। और दोस्तों, ये बहुत ही खूबसूरत बेडशीट मुझे रिसीव हुई है और इसका क्लॉथ बहुत ही अच्छा है, बहुत ही सॉफ्ट है। अब मैं आपको दूसरा बेडशीट दिखाती हूँ। दूसरों दोस्तों, ये दूसरा जो बेडशीट है वो थोड़ा बांधनी स्टाइल टाइप का है। ये देखिए, ये ऐसे है। ये मैंने रेड में मंगवाया है। इसका भी क्लॉथ बहुत ही अच्छा है। ये देखिए, इसके प्रिंट बहुत प्यारे लग रहे हैं और इसमें जो डिज़ाइन दी गई है वो भी बहुत सुंदर। ये दोनों तरफ एक जैसा है और इसका पिलो कवर भी बहुत अच्छा है और इसकी सिलाई भी बहुत अच्छी है दोस्तों। अब मैं इसका बेडशीट दिखाती हूँ। ये भी सिंगल बेड है और single bed sheet पे बस आपको एक ही पिलो कवर मिलेगा।
ये हमारा सेकंड बेडशीट है। ये देखिए दोस्तों, इसके साइड में ऐसे आएगा और ये मिडल का है बीच में। ये देखिए कैसे बीच का इसका आएगा, जैसे पिलोज पे थी ना सेम वैसे ही है, लेकिन थोड़ा सा डिज़ाइन चेंज है। ये देखिए दोस्तों, इसका फैब्रिक बहुत प्योर कॉटन है और बहुत ही प्यारा है ये, एकदम सॉफ्ट में है। ये देखिए, अब मैं आपको पर्दे दिखाती हूँ। ये हमारा सेकंड बेडशीट था और इसकी लेंथ दोस्तों बहुत अच्छी है। ये नहीं है कि ये सिंगल है तो अच्छा नहीं रहेगा, उसका वर्थ बहुत अच्छा है, चौड़ा है ये, चौड़ाई लंबाई बहुत अच्छी है इसकी। अब हम आपको जो विंडो के पर्दे हैं वो दिखाती हूँ, कर्टन जो हैं। दोस्तों अभी मैंने एक ही ऑर्डर किया था क्योंकि मुझे पर्दों का देखना था कैसे रिसीव होती है। अभी अब मैं और दिखाऊंगी पर्दों का। ये देखिए आप, इसकी भी लेंथ पाँच फुट की है। ये देखिए, ये मुझे ऐसे रिसीव हुई है। ये मैरून और क्रीम कलर में है। इसका टू सेट है। और दोस्तों इसका फैब्रिक बहुत अच्छा है, ज़्यादा पतला भी नहीं है और आपको कम रेंज में भी ये पर्दे रिसीव भी हो जाएंगे। इसके होल्स भी बहुत अच्छे बने हुए हैं। प्रोडक्ट बहुत अच्छा है दोस्तों। ये है कि आप मतलब ज़्यादा मोटा नहीं है ये। ये देखिए, लेकिन ट्रांसपेरेंट उतना नहीं हो रहा है, लेकिन आप इसे बहुत बाई कर सकते हो। ये रेंज में कम है और प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा है। दोस्तों आपको मेरा ये रिव्यू पसंद आया हो, अगर आपको इसका कोड चाहिए तो मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। मेरे मेरे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.